नमस्कार दोस्तों, पारा शिक्षकों के ब्रेकिंग न्यूज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, राज्य के पैंसठ हजार पारा शिक्षकों के स्थायीकरण व वेतनमान की नियमावली का ड्राफ्ट तैयार हो गया है। इसके लिए उन्हें जहां BIHAR की तर्ज पर नियोजित किया जा सकता है, वहीं नया मानदेय भी दिया जा सकता है। 25 सितंबर को शिक्षा मंत्री डॉक्टर नीरा यादव की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में मुहर लगेगी। शिक्षा विभाग ने मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बंगाल, गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र समेत कई राज्यों में नियुक्ति नियमावली का अध्ययन किया था। उसके बाद यह ड्राफ्ट तैयार किया गया है। इसे शिक्षा के अधिकार, सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन और एनसीटीई के मापदंडों के आधार पर बनाया गया है। दोस्तों, राज्य के पारा शिक्षकों को BIHAR की तर्ज पर नया वेतनमान भी दिया जा सकता है। सूत्रों की माने तो इसमें बावन सौ से लेकर बीस हजार दो सौ रुपये का वेतनमान मिल सकता है। कार्य के अनुभव के आधार पर इसका लाभ मिल सकेगा। दस साल से अधिक काम करने वाले पारा शिक्षकों के लिए अलग-अलग ग्रेड पे हो सकेगा। पारा शिक्षकों को पाँच हजार रुपये तक की बढ़ोतरी हो सकेगी। दोस्तों, JHARKHAND में पारा शिक्षकों की नियुक्ति में आरक्षण का पालन नहीं किया गया, न कोई शैक्षणिक योग्यता निर्धारित थी। समय-समय पर इनकी योग्यता में संशोधन करते हुए उसे बढ़ाई गई। वहीं दूसरे राज्यों में पारा शिक्षक नहीं है, वहां जो भी नियुक्ति हुई है वह निर्धारित योग्यता के आधार पर हुई है, जबकि दूसरे राज्यों में इससे उलट पारा शिक्षकों की नियुक्ति में भी आरक्षण का पालन किया गया है। दोस्तों, राज्य में आरक्षण रोस्टर का नहीं हुआ पालन। JHARKHAND में पारा शिक्षकों की नियुक्ति में आरक्षण का पालन नहीं किया गया, न ही कोई शैक्षणिक योग्यता ही निर्धारित थी। समय समय पर इनकी योग्यता में संशोधन करते हुए उसे बढ़ाई गई। वहीं दूसरे राज्यों में पारा शिक्षक नहीं है, वहां जो भी नियुक्ति हुई है वह निर्धारित योग्यता के आधार पर हुई है।